सेलंगणाखी राजपाल, डॉक्टर तमिल साइब सांदर राजन जी, केंद्रिय मंत्री परशत के मेरे सयोगी, नरेंदर सीह जी तोमर, प्रिजी कर्ष्ट रेड़ी जी, इक्रिशेट की डारेक्टर जनरल और आनलाइन माध्यम से देश विदेश से खास कर अफ्रीकी देशों से जुड़े महानुभाव, यहां उपस्तित, देवियों और सज्जनों, आज वसंत पंचमी का पावन परवा है, आज हम ज्ञान की देवी माध्य सरस्वति की पूजा करते हैं। आप सभी जिस्षेत्र में हैं उसका आधार ज्ञान, विज्ञान, इनोवेशन, इन्मेंशन ही है। और इसलिए बसंत पंचमी के दीन, इस आयोजन का एक विशेत्र महत्त हो जाए है। आप सभी को गोल्डन जुबिली सेलिब्रेशन की बहुत बहुत बधाई है। साथियों, पचात साल एक बहुत बड़ा समय होता है। और इस पचास साल की यात्रा में, जब जब जिस जिस ने जो जो योगदान दिया है। वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं। इस कारे को आगे भराने के लिए, जिन जिन लोगों ने प्रयास किया है, मैं उनका भी आज अभिनंदन करता हूँ। ये भी अधिभूत सहयोग है, कि आज जब भारत अपनी आजादी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है। तो आपकी संस्ता 50 साल के इस अहम पड़ाव पर है। जब भारत ने आजादी के 100 वर्ष मनाएगा, तो आप 75 वर्ष में होंगे। जैसे भारत ने अगले 25 वर्षों के लिए नए लक्ष बनाए हैं, उन पर काम करना शुरू कर दिया है। वैसे ही अगले 25 वर्ष इकली सेट के लिए भी उतने ही एहम है। साथियों, आपके पास पांच दसकों का अनुभव है। इन पांच दसकों में आपने भारत सहीद दुनिया के एक बड़े हिस्से में क्रिशी छेत्र की मदद की है। आपकी रिसर्च, आपकी टेकनलोजी ने मुश्किल परिस्तितियों में खेती को आसान और सस्टेनेबल बनाया है। अभी मैंने जो टेकनलोजी डिस्प्ले देखा, उसमें इक्री सेट के प्रयासों की सफलता नजर आती है। पानी और मिट्टी का मेनेजमेंट हो, क्रॉप वेराइटी और प्रोडुक्शन प्रैक्रिसेज में सुधार हो, अनफार्म डाइवर्सिटी में बढ़ोतरी हो, लाइश्टॉक इंटिग्रेशन हो, और किसानों को मार्केट से जोड़ना हो। ये होलिस्टिक एप्रोच निश्चित रुप से एग्रिकल्चर को सस्टनेबल बनाने में मदद करते हैं। तेलंगणा और आंद्र प्रदेश में दालों विशेश रुप से चिक पी को लेकर इस खेतर में जो विस्तार हुआ है, उसमें आपका योगदान एहम रहा है। किसानों के साथ इक्रिसेट की यही कॉलबरेटिव एप्रोच खेती को और ससक्त करेगी, समर्द करेगी। आज क्लाइमेट चेंज रिसर्ट फेसिलिटी अन प्लेनेट प्रोटेक्शन और रेपीड जनरेशन एडवांस्मेंट फेसिलिटी के रूप में नई फेसिलिटीज का उद्धाटन हुआ है। यह रिसर्ट फेसिलिटीज क्लाइमेट चेंज की चनोती का सामना करने में क्रिसी जगत की बहुत मदद करेंगे। और आपको पता होगा बदलते हुए क्लाइमेट में हमारी एग्रिकेल्टर प्रेक्टिसिस में क्या परिवर्तन लाने चाहिए। उसी प्रकार से भारत ने लाफ्स्ट एक बहुत बड़ा इनिसेटिव लिया है। कि क्लाइमेट चेंग के गान जो परिसित्या पैदा हुई है नेचरल कलेमिटी जाती है। उसमें मानव मृत्यू की चर्चा तो सामने आती है। लेकिन इंफ्रास्ट्रेक्टर का जो नुक्षान होता है वो पूरी व्यवस्थाओं को चर्मरा देता है। और इसलिए भारत सरकार ने क्लाइमेट रिजिस्ट्रेंस वाले इंफ्रास्ट्रेक्टर के लिए उस पर चिंतन, मनन और योजनाय बनाने के लिए ग्लोबल लेवल के इंस्ट्रिटूट को जन्म दिया है। आज वैसा ही ये काम इस एग्रिकल्चर सेक्टर के लिए हो रहा है। आप सब अभिनंदन के अधिकारी हैं। साथियों, क्लाइमेट चेंज वैसों तो दुनिया की हर आबादी को प्रभावित करता है। लेकिन इसे सबसे ज़्यादा प्रभावित लोग वो होते हैं जो समाज के आखरी पाइदान पर होते हैं। जिनके पास रिसोर्सिस की कमी हैं, जो विकास की सीडी में उपर चरणने के लिए मेहनत कर रहे हैं। इनमें बड़ी संख्या में हमारे छोटे किसान हैं। और भारत में 80-85 प्रतिशत किसान छोटे किसान है। हमारे छोटे किसान क्लाइमेट चेंज की बात उनके लिए बहुत बड़ा संकट बन जाती है। इसलिए भारत ने क्लाइमेट चैलेंज से निपटने के लिए दुनिया से इस पर विशेज ज्यान देने का आगरे किया है। भारत ने 2070 तक, 2070 तक, नेट जीरो का टार्गेट तो रखाई है। हमने लाइफ, लाइफ मिशन, लाइफ स्टाइल और एंवार्मेंट इस लाइफ मिशन की जरूत को भी हाईलाइट किया है। उसी प्रकार से, प्रो प्लेनेट पीपल, प्रो प्लेनेट पीपल एक ऐसा मूवमेंट है, जो क्लाइमेट चैलेंज से निपटने के लिए, हर कॉम्यूनिटी को, हर इंडिवीजियल को, क्लाइमेट रिस्पॉंसिबिलिटी से जोडता है। ये सिर्फ बातों तक सिमित नहीं है, बलकि भारत सरकार के एक्शन्स में भी ये रिफ्लेक्ट होता है। बीते सालों के प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए, इस साल के बजेट में, क्लाइमेट एक्शन को बहुत अधिक प्रात्मिक्ता दी गई है। ये बजेट हर स्तर पर हर सेक्टर में ग्रीन फ्यूचर के भारत के कमिट्मेंट्स को प्रोसाइक करने वाला है। साथियों, क्लाइमेट और दूसरे फैक्टर्स के कारण भारत की एक्रिकल्चर के सामने जो चुदोतिया है, उनसे निपटने में भारत के प्रयासों से आप सभी एक्सपर्ट, साइंटिस्ट, टेग्निशन्स, बलिभाती परिचीत है। आप में से जादा तर लोग ये भी जानते हैं कि भारत में 15 एग्रो क्लाइमेट जोन्स हैं। हमारे यहां पसंद, ग्रिस्ब, वर्षा, शरत, हैमन और शिशिट ये छे रुतिये भी होती हैं। यानि हमारे पास एग्रिकल्चर से जुड़ा बहुत विवित्ता भरा और बहुत प्राचीन अनुभव है। इस अनुभव का लाप विश्व के अन्य देशों को भी मिले। इसके लिए इक्रिसेट जैसे सनुताओं को भी अपने प्रयास बढ़ाने होंगे। आज हम देश के करीब एक सो सतर डिस्टिक्स में ड्राउट प्रूफिंग के समाधान दे रहे हैं। क्लाइमेट चैलेंज से अपने किसानों को बचाने के लिए हमारा फोकस बैक टू बेसिक और मार्च टू फूचर दोनों के फ्यूजन पर है। हमारा फोकस देश के उन 80% से अधिक छोटे किसानों पर है जिनको हमारी सबसे अधिक जरूरत है। इस बजेट में भी आपने नोट किया होगा कि नेचरल फार्मिंग और डिजिटल एग्रिकल्चर पर अभूत पर वह बल देया गया है। एक तरफ हम मिलेट्स मोटे अनाच का दायरा बढ़ाने पर फोकस कर रहे हैं। केमिकल फ्री खेती पर बल दे रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सोलर पंप से लेकर किसान ड्रोन्स तक की खेती में आधुनिक टेकलोलोजी को प्रोचाहिट कर रहे हैं। आजहादी के अमरितकाल यानि आने वाले 25 वर्ष के लिए एग्रिकल्चर ग्रोथ के लिए हमारे वीजन का ये बहुत अहम हिस्सा है। साथियों बदलते हुए भारत का एक महत्वपूर्पक्ष है डिजिटल एग्रिकल्चर। ये हमारा फ्यूचर है और इसमें भारत के टैलेंटेड युवा बहुत बहुतरिन काम कर सकते हैं। डिजिटल टेक्नलोजी से कैसे हम किसान को एमपावर कर सकते हैं इसके लिए भारत में प्रयाश निरंतर बढ़ रहे हैं। क्रॉप एसेस्मेंट हो, लेंड रिकॉर्ड का डिजिटाइजेशन हो, ड्रोन के माध्यम से इंसेक्टिसेड्स और नूट्रिन्स की स्प्रेइंग हो। ऐसी अनेक सर्विसिज में टेक्नलोजी का उप्योग, आर्टिफिशल इंटलिजन्स का उप्योग बढ़ाया जा रहा है। किसानों को सस्ती और हाइट टेक्ट सर्विस देने के लिए एग्रिकल्चर रिसर्च से जुड़े इको सिस्टिम्स और प्राइवेट एग्रिटेक्ट प्रेयर्स के साथ मिलकर के काम हो रहा है। सीन्चाई के अभाव वाले इलाकों में किसानों को बहतर बीच, ज्यादा पैदावर, पानी के मनेजमेंट को लेकर आइसी ए आर और इक्री सेट की पार्टर्शिप सफल रही है। इस सक्सेस को डिजिटल एग्रिकल्चर में भी विस्तार दिया जा सकता है। साथियों, आज हादी के अमरित काल में हम हायर एग्रिकल्चर ग्रोथ पर फोकस के साथ ही इंक्रूजिव ग्रोथ को भी प्रात्फिक्ता दे रहे हैं। आप सब जानते हैं कि कृषि के खेत्र में महिलाओं का योगदान बहुत एहम है। उन्हें सब प्रकार की मदद देने के लिए स्वयम सहायता समों के मादम से भी प्रयास किया जा रहा है। खेती में देश की एक बहुत बड़ी आबादी को गरीब से बहार निकाल कर बहतर लाइट स्टाइल की तरफ ले जाने का पोटेंशल है। यह अम्रितकाल कठीन बोगोलिक परिस्थित्यों में खेती करने वाले किसानों को कठीनाईयों से बहार निकालने के नए मादम भी मुहया कराएगा। हमने देखा हैं सिंचाई के अभाव में देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा ग्रीन रिवलुशन का हिस्सा नहीं बन पाया था। अब हम दोहरी रणनीती पर काम कर रहे हैं। एक तरफ हम वाटर कंजर्वर्शन के मादम से नदियों को जोड़कर एक बड़े खेत्र को इरिगेशन के दायरे में ला रहे हैं। और अभी जब मैं प्रारम में यहां की सारे एच्विमेंट्स को देख रहा था। तो उसमें बुंदेल खंड में किस प्रकार से पानी के प्रबंधन को और पर ड्रॉप मौर कॉप के मिशन को सफल करने के लिए कैसे सफलता पाई हैं। उसका विस्तार से वरनन मेरे सामने साइंटिस कर रहे थे। वहीं दूसरी तरफ हम कम सिंचित छेत्रों में वाटर यूज एफिजन सी बढ़ाने के लिए माइक्रो इरिगेशन पर जोड दे रहे हैं। जिन फसलों को पानी की जरुवत कम होती है और जो पानी की कमी से प्रभावित नहीं होती उन्हें भी आदुनिक वराइटी के विकास से पोच्छान दिया जा रहा है। खाने के तेल में आत्मनिर्फरता के लिए जो नेशनल मिशन हमने शुरू किया है वो भी हमारी नई एप्रोच को दिखाता है। आने वाले पांच सालों में हमारा लक्ष पाम ओइल एरिया में साड़े छे लाग हेक्टर की वृद्धी करने का है। इसके लिए भारत सरकार किसानों को हर स्तर पर मदद दे रहा है। तेलंगना और आंदरप्रदेश के किसानों के लिए भी ये मिशन बहुत लापकारी होगा। मुझे बताया गया है कि तेलंगना के किसानों ने पाम ओइल की प्रांटेशन से जुड़े बड़े लक्ष रखे हैं। उनको सपोर्ट करने के लिए केंदर सरकार हर संभव सहायता देगी। साथियों पिछले कुछ वर्षों में भारत में पोस्ट हार्वेस्ट इंफरस्टेक्टर को भी मजबूत किया गया है। हाल के वर्षों में 35 मिलियन टन की कोल्ड चेंज स्टोरेज कपिसिटी तयार की गई है। सरकार ने जो एक लाग करोड रुपिय का एग्रिकल्चर इंफरस्टेक्टर फंड बनाया है। उसकी वज़े से भी पोस्ट हार्वेस्ट इंफरस्टरक्टर का तेजी से विकांस हुआ है। आज भारत में हम एपियोज और एग्रिकल्चर वेल्यू चेंड के निर्मान पर भी बहुत फोकस कर रहे हैं। देश के छोटे किसानों को हजारों एपियोज में संगडित करके हम उन्हें एक जागरूख और बड़ी मार्केट फोर्स बनाना चाहते हैं। साथियों भारत के सेमी एरीड खेत्रों में काम करने का इकली सेड के पास एक रीच एक्स्प्रियंस है। इसलिए सेमी एरीड खेत्रों के लिए हमें मिलकर किसानों को जोड़कर सस्टेनेवल और डायवर्सिफाइड प्रोडक्शन सिस्टिम का निलमान करना होगा। अपने अनुभवों को इस्ट और साउथ अफरिका के देशों के साथ सहर करने के लिए एक्सेज प्रोग्रेम भी शुरू किया जा सकता है। हमारा लक्ष सिर्फ अनाज का प्रोडक्शन बढ़ाना ही नहीं है। आज भारत के पास सरप्रस फूड ग्रेन है जिसके दम पर हम दुनिया का इतना बड़ा फूड सिकुरिटी प्रोग्रेम चला रहे हैं। अब हम फूड सिकुरिटी के साथ साथ नुट्रेशन सिकुरिटी पर फोकस कर रहे हैं। इसी वीजन के साथ बिते साथ सालों में हमने अनेक बायो फोर्टिफाइड वेराइटी का विकास किया है। अब अपनी खेती को डावर्सिप्वाइड करने के लिए अपने सुखा प्रभाविक खेत्रों में अधिक उत्पादन के लिए बिमार्यों और कीटों से अधिक सुरक्षा देने वाली रिजिलियंट वराइटी पर हमें जादा से जादा काम करना है। आप ऐसे भी तैयार कर सकते हैं जिससे सुखा प्रभाविक किसान या कन जमीन वाले किसान अधिक बायो फ्यूल देने वाली फसले उगा सके हैं। बीजों की प्रभावी डिलिवरी कैसे हो उनके प्रती विश्वास कैसे पैदा हो इसको लेकर भी मिलकम हम सब को साथ मिलकर के काम करने की जरूरत है। साथ क्यों मेरा विश्वास है कि आप जैसे इनोवेटिव मैंड्स की मदद से पीपल्स पार्टिसिप्रेशन से और सोसाइटी के कमिट्मेंट से हम एग्रिकल्चर से जुड़ी तमाम चुनोतियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। भारत और दुनिया के किसानों का जीवन बहतर बनाने में आप ज्यादा समर्थ हो बहतर से बहतर टेक्नोलोजिकल सॉलूशन देते रहें। इसी कामना के साथ एक बार फिर इक्रिशेट को इस महत्वपूर्ण पड़ाव पर उनके भव्य बुद्काल का अभिनंदन करते हुए। उजवल भविश की कामना करते हुए देश के किसानों की आन बान शान के रुप में आपका ये पुर्शार्त काम आए। इसलिए मेरी बहुत बहुत सुबकामना है। बहुत बहुत बदाई धन्यवार।